Hello friends, study with Mayank के Current Affairs सेशन में आपका स्वागत है। ये current affair SSC, banking, railway, state PCS, CDS, CAPF, NDA और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम आदि में सहायक होंगे। आज की डेट है चार फरवरी 2021। तो चलिए आज का Current Affairs शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, विश्व कुष्ठ रोग दिवस निम्न में से कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए जनवरी के अंतिम रविवार, ऑप्शन बी फरवरी के अंतिम रविवार, ऑप्शन सी मार्च के अंतिम रविवार, ऑप्शन डी अप्रैल के अंतिम रविवार। देखिए विश्व कुष्ठ दिवस विश्व कुष्ठ दिवस जो है प्रतिवर्ष जनवरी महीने के जो है अंतिम रविवार को मनाया जाता है। यह दिवस शीघ्रातिशीघ्र रोग उन्मूलन निवारण के लिए प्रयास बढ़ाने और प्रतिबद्धता नवीकृत करने का अवसर प्रदान करता है। यह बच्चों में कुष्ठ रोग से संबंधित विकलांगों के शून्य मामलों के लक्ष्य पर केंद्रित है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जनवरी के अंतिम रविवार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। आयुष्मान भारत के नए मुख्य कार्यकारी यानी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Option A Rahul Sachdeva, option B Anil Tyagi, option C R S Sharma, option D Vivek Kumar Sharma. रा, देखिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने आर एस शर्मा को देश की प्रमुख सार्वजनिक स्वास्थ्य बीमा योजना आयुष्मान भारत का नया मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है। इसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी कहा जाता है। आर एस शर्मा इंदु भूषण की जगह लेंगे। इंदु भूषण का जो कार्यकाल था वो तीन साल का कार्यकाल था और आयुष्मान भारत के सीईओ के रूप में अब वो समाप्त हो गया है। आर एस शर्मा भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के पूर्व अध्यक्ष हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी आर एस शर्मा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किसने भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनकर एक नया कीर्तिमान स्थापित कर दिया है? Option A Shivangi Singh, option B Ayesha Aziz, option C Bhavna Kanth, option D Avani Chaturvedi. देखिए जम्मू कश्मीर की रहने वाली आयशा अजीज देश की सबसे कम उम्र की महिला पायलट बनी है। आयशा 25 साल की उम्र में पायलट बन गई है। आयशा अजीज साल 2011 में सबसे कम उम्र में स्टूडेंट पायलट का लाइसेंस पाने वाली छात्रा बनी थी। उस समय आयशा की जो उम्र थी वो मात्र 15 साल थी। इसके बाद उन्होंने रूस के सोकॉल एयरबेस में मिग 29 उड़ाने के लिए ट्रेनिंग ली। फिर आयशा ने बॉम्बे फ्लाइंग क्लब में विमानन में ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की और 2017 में उन्हें कॉमर्शियल पायलट का लाइसेंस मिल गया। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी आयशा अजीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज ने किस शब्द को 2020 का हिंदी भाषा का शब्द घोषित किया है? ऑप्शन ए आत्मनिर्भरता, ऑप्शन बी हिम्मत, ऑप्शन सी गौरव, ऑप्शन डी कोविड नाइन्टीन। देखिए ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज ने आत्मनिर्भर शब्द को वर्ष 2020 के लिए Hindi word of the year के लिए चुना है। वर्ष 2019 के लिए बात करें तो वर्ष 2019 में जो था आपका वो संविधान को चुना गया था। संविधान को चुना गया था आपका ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज ने Hindi word of the year के लिए 19 के लिए, और उसमें इसलिए चुना गया था क्योंकि यह सब जो था, यह सब जो था 2019 में सबरीमाला वाद, अनुच्छेद 370 और राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद विवाद पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय आदि के कारण काफी चर्चा में आया था। ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज द्वारा घोषित वर्ड ऑफ द ईयर एक ऐसा शब्द अथवा अभिव्यक्ति है जिसने किसी एक विशिष्ट वर्ष में आम लोगों का काफी अधिक ध्यान आकर्षित किया है। किसी भी वर्ष के लिए world word of the year का चयन करने के लिए ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज द्वारा अपने भाषा अनुसंधान कार्यक्रम के तहत लोगों के उपयोग संबंधी आंकड़े एकत्र किए जाते हैं और फिर उपयोग के आधार पर शब्दों का चयन किया जाता है। ऑक्सफोर्ड लैंग्वेज ने वर्ष 2020 के लिए आत्मनिर्भर शब्द को चुना है क्योंकि वर्ष 2020 के दौरान इस शब्द का काफ़ी प्रयोग किया गया है और वर्ष 2021 के केंद्रीय बजट में भी इस शब्द का प्रमुखता से स्थान दिया गया है। ज्ञात हो कि 2020 में प्रधानमंत्री ने कोविड 19 रिकवरी पैकेज की घोषणा करते हुए आत्मनिर्भरता की आवश्यकता पर जोर दिया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, आत्मनिर्भरता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अमेजन के फाउंडर जेफ बेजोस ने सीईओ पद छोड़ने का घोषणा किया है। उनकी जगह जो है किसको सीईओ की जिम्मेदारी दी जाएगी? Option A Rajesh Gopinathan, option B Shiv Nadar, option C Andy Jassy, option D Uday Kotak. देखिए अमेजन के सीईओ जेफ बेजोस ने ऐलान किया है कि वो इस साल के अंत तक अपना पद छोड़ देंगे और उनकी जगह एंडी जेसी अब यह जिम्मा संभालेंगे। वो अमेजन की वेब सर्विस लीड कर रहे हैं जिसने कंपनी की नई तकनीक खरीदने और कंप्यूटिंग सर्विसेज आसान बनाने में अहम योगदान दिया है। एंडी जेसी ने साल 1997 में अमेजन ज्वाइन किया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी एंडी जेसी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन लॉन्च किया है? Option A Bihar, option B Jharkhand, option C Punjab, option D Tamil Nadu. देखिए हाल ही में पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन लॉन्च किया है। यह मिशन जो है 2022 तक सभी ग्रामीण घरों में 100 प्रतिशत सौ प्रतिशत पाइप पाइप से जलापूर्ति के लक्ष्य को पूरा करने के सरकार के अभियान का हिस्सा है। इस योजना से अमृतसर, तरनतारन और गुरदासपुर जिलों के 155 गांवों में 6 लाख निवासियों का लाभ होगा। यह योजना आर्सेनिक प्रभावित आर्सेनिक प्रभावित बस्तियों की समस्या को हल करेगी। इस योजना को विश्व बैंक, नाबार्ड, भारत सरकार के जल जीवन मिशन और राज्य बजट द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी पंजाब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भारत सरकार ने इस वर्ष के बजट में कितने और उत्पादों को को ऑपरेशन ग्रीन योजना टॉप्स के अंतर्गत अंतर्गत शामिल करने का निर्णय लिया है? ऑप्शन ए सोलह, ऑप्शन बी तीस, ऑप्शन सी पंद्रह, ऑप्शन डी बाईस। देखिए भारत सरकार ने इस वर्ष के बजट में जो है आपका 22 और उत्पादों को और ऑपरेशन ग्रीन योजना टॉप्स के अंतर्गत शामिल करने का निर्णय लिया है। कृषि और संबद्ध उत्पादों के मूल्य वृद्धि और उनके निर्यात को बढ़ावा देने के लिए भारत के वित्त मंत्री ने बजट 2021 में ऑपरेशन ग्रीन योजना का दायरा बढ़ाते हुए इसमें 22 नए उत्पादों को शामिल करने की घोषणा की है। वर्तमान में ऑपरेशन ग्रीन योजना के तहत केवल टमाटर, प्याज, आलू ही शामिल थे। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 22। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इस वर्ष के बजट में मिशन पोषण 2.0 की शुरुआत करने की घोषणा की गई है, जिसके तहत देश के कितने जिलों में कितने जिलों में ठीक है ध्यान रखिएगा, पोषणगत परिणामों के में सुधार लाने के लिए एक सुदृढ़ीकृत कार्यनीति अपनाने की घोषणा की गई है। ऑप्शन ए 112 जिले, ऑप्शन बी 110 जिले, ऑप्शन सी 115 जिले, ऑप्शन डी 118 जिले। देखिए, मानव पूंजी या मानव विकास के लिए बेहतर स्वास्थ्य आवश्यक शर्त है और बेहतर स्वास्थ्य के लिए बेहतर पोषण आवश्यक शर्त है। देश में कुपोषण की चुनौती से निपटने के लिए पोषण को एक मिशन के रूप में दे लेने की आवश्यकता है। इसलिए भारत सरकार ने जो है इस वर्ष के बजट में मिशन पोषण 2.0 की शुरुआत करने की घोषणा की है, जिसके तहत पोषणगत मात्रा, डिलीवरी आउटरीच तथा परिणामों को सुदृढ़ बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसके अलावा भारत सरकार ने संपूरक पोषण कार्यक्रम और पोषण अभियान का विलय करने का निर्णय इस वर्ष के बजट में किया है। देश के 112 आकांक्षी जिलों के पोषणगत परिणामों में सुधार लाने के लिए एक सुदृढ़ीकृत कार्यनीति अपनाने की घोषणा भी बजट में की गई है। सरकार अभी 112 जिलों में पोषण संबंधी परिणामों को बेहतर करने के लिए एक गहन रणनीति अपनाएगी। बजट में महिला और बाल विकास मंत्रालय को आवंटित 24,435 करोड़ रुपए में से सक्षम आंगनबाड़ी और पोषण 2.0 को 20,105 करोड़ रुपए की राशि आवंटित किया गया है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 112 जिले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में कौन से देश के startup company Blue Shift Aerospace ने जैव ईंधन द्वारा संचालित विश्व का पहला वाणिज्यिक बूस्टर लॉन्च किया है? Option A America, option B England, option B रूस, option C England, option D France. देखिए, अमेरिका आधारित rocket startup company Blue Blue Shift Aerospace ने ब्लू शिफ्ट एरोस्पेस ने जैव ईंधन द्वारा संचालित विश्व का पहला वाणिज्यिक बूस्टर लॉन्च किया है। स्टारडस्ट 1.0 नाम का यह बूस्टर तकरीबन 20 फीट लंबा है और इसका द्रव्यमान है जो लगभग 250 किलोग्राम है। यह रॉकेट अधिकतम 8 किलोग्राम पेलोड ले जा सकता है। कंपनी के मुताबिक इस रॉकेट के संचालन में प्रयोग किया गया जैव ईंधन गैर विषैला और पूरी तरह से कार्बन तटस्थ है, जिससे यह प्रकृति को प्रतिकूल रूप से प्रभावित नहीं करेगा। ये रॉकेट अंतरिक्ष में क्यूबेट्स नामक छोटे उपग्रहों को लॉन्च करने में मदद करेगा, जो कि पारंपरिक रॉकेटों की तुलना में अपेक्षाकृत सस्ता है और पर्यावरण के प्रति कम विषाक्त है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए अमेरिका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हाल ही में कौन से केंद्रीय मंत्री ने वर्चुअल पोर्टल पर आठवें भारत अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेले का उद्घाटन किया है? Option A Narendra Singh Tomar, option B Prakash Javadekar, option C Smriti Irani, option D Giriraj Singh. देखिए, केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने वर्चुअल पोर्टल पर आठवें भारत अंतर्राष्ट्रीय रेशम मेले का उद्घाटन किया है। पांच दिन तक चलने वाले इस मेले को भारत के सबसे बड़ा रेशम मेला माना जाता है। कोरोना वायरस महामारी के कारण इस मेले को भारतीय रेशम निर्यात संवर्धन परिषद द्वारा वर्चुअल मंच पर आयोजित किया जा रहा है। 200 से अधिक विदेशी खरीदार पहले से ही इस मेले के लिए पंजीकृत हो गए हैं। यह मेला भारतीय रेशम की सुंदरता और जीवंतता का उत्सव मनाने का अवसर प्रदान करता है। रेशम उत्पादन में भारत का लंबा इतिहास है और यह रेशम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। भारत विश्व का एकमात्र देश है जो रेशम की सभी चार प्रमुख किस्मों जैसा कि सहतूत, एरी, टसर और मूंगा का उत्पादन करता है। रेशम रसायन विज्ञान की भाषा में रेशम कीट के रूप में विख्यात इल्ली द्वारा निकाले जाने वाले एक प्रोटीन से बना होता है। ये रेशम कीट कुछ विशेष खाद पर, खाद्य पौधों पर पलते हैं तथा अपने जीवन को बनाए रखने के लिए सुरक्षा कवच के रूप में कोकून का निर्माण करते हैं। रेशम कीट का जीवन चक्र चार चरणों में, चार चरणों जैसे कि अंडा, इल्ली, प्यूपा तथा शलभ में निर्मित होता है। रेशम प्राप्त करने के लिए इसके जीवन चक्र के कोकून चरण में अवरोध डाला जाता है और व्यावसायिक महत्व का तंतु निकाला जाता है, जिससे वस्त्रों का निर्माण किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी स्मृति ईरानी। तो ये थे आज के करंट अफेयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, have a nice day, take care.